जो सासाराम की अभी स्थिति है, ये मुख्यमंत्री को तो चुल्लू भर पानी में डूब के मरना चाहिए। एक ब्राह्मण परिवार अपना घर छोड़ के जा रहा है और बता रहा है पत्रकार जब वहां गए हैं कि हमारे घर किस ढंग से सारे लूट लिए गए हैं, लेकिन कम से कम घर में बहू है, उसकी इज्जत बचानी होगी तो हम यहाँ से जा रहे हैं घर छोड़ करके। बिहार की जनता ने आपको मुख्यमंत्री इसलिए नहीं बनाया था कि आप इस ढंग से जो है उसकी सुरक्षा को खतरे में उतारिए और कोई हिंदू समाज या कोई दूसरा समुदाय अपना, अपना अपनी जयंती नहीं मना सकता है। नीतीश कुमार ये संदेश देना चाहते थे देश के अल्पसंख्यक समुदाय या मुसलमानों को, मुझे जो लगता है कि आपको डरना नहीं है, मैं हर हाल में आपके साथ हूं। ये है तो ये इससे तो मनोबल बढ़ा है ना जो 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 लोग हमले करने वाले हैं। बिहार में ऐसे जिहादी आतंकवादियों का एक बड़ा, वो बिहार बड़ा केंद्र रहा है। पीएफआई का सबसे बड़ा माने सबसे खतरनाक मॉड्यूल देश का वहां पकड़ा गया है। तो तो इन सब का की भूमिका इसके पीछे होती है, इसको जांचने कार्रवाई करने की बजाय नीतीश कुमार केवल 2024 के लिए जो कर रहे हैं तो खतरनाक है बिहार में।
दो हज़ार सैंतालीस का भी पाया गया।
आगे आगे भी कुछ हो सकता है।
नमस्कार, मैं हूं केशव मालान। बिहार में हुई हिंसा के कई दिन बीत जाने के बाद में आज आखिरकार नीतीश कुमार ने चुप्पी तोड़ ही दी, लेकिन चुप्पी भी भाजपा पर आरोप लगाने के साथ में तोड़ी। उन्होंने कहा है कि यह सब प्लान था और हिंसा जानबूझ करके माहौल खराब करने के लिए कराई गई। आज इसी खास मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार Awadhesh Kumar जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। नीतीश कुमार की चुप्पी टूट गई, लेकिन उन्होंने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा है कि यह सब प्री प्लान था और जानबूझ करके हिंसा कराई गई है।
नीतीश कुमार ने जो कुछ कहा है वो पूरे देश ने सुना है, उन्होंने जो कुछ किया है वो भी पूरे देश ने सुना है, देखा भी है। तो इसीलिए मुझे उस पर हैरत नहीं है, क्योंकि इस देश में मैं आपके प्रश्न के उत्तर के पहले आपके चैनल के माध्यम से देश का ध्यान इस बात पर लाना चाहता हूं कि आखिर हमारे युग का सबसे बड़ा फंडामेंटलिज्म, सबसे बड़ा कट्टरवाद, सबसे बड़ी सांप्रदायिकता, सबसे बड़ा फांसीवाद और सबसे बड़ा हिंसा का जन्मदाता कौन सा विचार और व्यवहार है? एक ही विचार है इस देश में, आरएसएस बीजेपी फोबिया। ये आरएसएस बीजेपी फोबिया से बड़ा फंडामेंटलिज्म, बड़ा सांप्रदायिकता, बड़ा फांसीवाद कुछ है ही नहीं, क्योंकि ये सारे जो कुछ नीतीश कुमार बोल रहे हैं ये एक फासिस्टवादी प्रवृत्ति होती है। ये फासिस्टवादी प्रवृत्ति हमेशा झूठ बोल करके किसी को निशाना बना के, जैसे आप किसी जाति को, किसी संप्रदाय को, किसी क्षेत्र को निशाना बनाते हैं, वैसे ही किसी संगठन को लगातार निशाना बना के आप लोगों को भड़काते हैं, भड़के हुए हिंसा करने वालों का बचाव करते हैं, उसके आधार पर आप अपना वोट पाने की कोशिश करते हैं और इस झूठ को बनाए रखते हैं। तो भारत में जो भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के कुछ विरोधी हैं, एक मेजोरिटी विरोधी हैं, कुछ ही विरोधी हैं जो बैलेंस रखते हैं, उन्होंने लंबे समय से, मैं कहता हूं कि कम से कम मेरा मानना अपना यह है, कम से कम चार साढ़े चार दशक से देश का, देश में विपक्ष का एंटी बीजेपी, एंटी आरएसएस जो फासिस्टवाद है, ये ये ग्रुप है। तो जो nitish kumar का बयान है या mamata banerjee का भी जो बयान है पश्चिम बंगाल में, इसी फासिस्टवाद का है और इस फासिस्टवाद से हिंसा होता है। अगर किसी ने हिंसा नहीं किया, लगा आप उत्तेजना पैदा करते हैं कि ये मुसलमान विरोधी संगठन है, ये मुसलमानों को खा जाएगा। हिटलर क्या करता था? उसने यही तो बताया कि सारे यहूदी तुम्हारे खिलाफ हैं, ये ये हमारे आर्य संस्कृति को नष्ट कर रहे हैं। तो ये जो इस समय फासिस्ट प्रवृत्ति है जो ये बता रही है कि आरएसएस बीजेपी मुसलमानों के विरुद्ध है, इसीलिए यह हमले कराती है, मुसलमानों को खत्म करा देगी, ये ये मस्जिदों को खत्म करा देगी, ये नमाज, ये जो गलतफहमी देश में पैदा हुई है उसके कारण देश में आतंकी हमले हुए हैं, उसके कारण दंगे हुए हैं, उसके कारण हिंदू के शोभा यात्राओं पर भी हमले हुए हैं। क्योंकि केवल नेता तो नहीं बोलते हैं ना, विदेशी शक्तियां भी हमारे देश में बहुत सारी हैं जो इस देश में अस्थिरता, अशांति पैदा करने की कोशिश करती हैं कि यहाँ हिंदू मुस्लिम या बाकी संघर्ष भर के। साथ ही साथ हमारे देश में भी कुछ जुनूनी मजहबी उन्मादी हैं, उनको लगता है अपने अपने मजहब के अनुसार दुनिया से खाद पानी लेके कि हम कर सकते हैं और नेताओं का हमको सपोर्ट मिल जाएगा भाजपा और आरएसएस के नाम पर, हमको कोई कुछ नहीं बिगाड़ेगा। तो ये जो nitish kumar का बयान है एक मुख्यमंत्री के नाते इसीलिए खतरनाक है कि इससे, और mamata banerjee का, कि इससे जिन लोगों ने Ram Navami की शोभा यात्राओं पर हमले किए हैं, पिछले तीन वर्षों से हमले हो रहे हैं, वो उन सबको का आत्मबल बढ़ता है कि हम अगर ऐसा करेंगे तो हमारे खिलाफ कुछ नहीं होगा, यहाँ तक कि जिन पर हमला करेंगे वही कार्रवाई भी भुगतेंगे। तो इसलिए ये बहुत केवल ये राजनीति का विषय नहीं, ये खतरनाक स्थिति हमारे देश में ये पैदा किया है इन नेताओं ने। अब nitish kumar का जहां तक अब इसके अगर इसके पॉइंट्स पर आए कि उन्होंने बोला है, तो ये बातें अगर उनको पता है तो बताएं ना बीजेपी का कौन सा आदमी उसमें शामिल था जो वो कह रहे थे कि एक सत्ता चलाता है और एक वातावरण बनाता है, दू गो है, बिहारी भाषा में बोल रहे थे कि दू, तो वो जो है दू, ये दू गो कौन है उनकी नजर में? जो सासाराम की अभी स्थिति है, ये मुख्यमंत्री को तो चुल्लू भर पानी में डूब के मरना चाहिए। मैं जानता हूं कि सुनने के बाद मेरे से नाराज रहते हैं, दोबारा नाराजगी होगी। सासाराम से मोहल्ले मोहल्ले से जहां जहां हुआ है, हिंदुओं ने पलायन किया है, लोगों ने अपना घर छोड़ा है, उसके वीडियो हमारे पास उपलब्ध है। मैंने अपने फेसबुक पर जो किसी ने भेजा एक वीडियो लगाया है कि किस ढंग से एक ब्राह्मण परिवार अपना घर छोड़ के जा रहा है और बता रहा है पत्रकार जब वहां गए हैं कि हमारे घर किस ढंग से सारे लूट लिए गए हैं, लेकिन कम से कम घर में बहू है, उसकी इज्जत बचानी होगी तो हम यहाँ से जा रहे हैं घर छोड़ करके, ये छो-, छोड़ के किए गए हैं। और इस ढंग से पुलिस वहाँ नालंदा में, बिहार शरीफ में जिनका, जिनका कोई लेना देना नहीं है, जो कभी किसी दंगों में तो छोड़ दीजिए, कभी किसी से झगड़ा भी नहीं किया, ऐसे साधारण लोगों को जो ये कह रहे हैं, दलितों को, पिछड़ों को, ऐसे को घर से उठा उठा के पुलिस ले जा रही है। और उसमें एक एक आदमी एक जो है एक एक महिला रोती हुई बता रही है कि हमारा बेटा तो एक ही गोली लगा है और मर गया है। नीतीश कुमार या mamata banerjee दोनों का का बयान अगर आप देखेंगे तो ये बता रहा है कि भारत में इस प्रकार की हिंसा से निपटने के लिए हमारी सरकारें तैयार नहीं हैं। जो उत्पीड़ित होगा उसी के विरुद्ध कार्रवाई होगी, इसका केवल इतना ही अर्थ है। मैं ये ये आ, आपके दर्शक भी समझते होंगे, आप भी पत्रकार हैं। अमित गृह मंत्री अमित शाह की यात्रा है बिहार की और बीजेपी दंगा करा देगी कि यात्रा जो है कैंसिल हो जाए? ये किसी के दिमाग में आता है कि नहीं आता है? बीजेपी का राजनीतिक विरोध तो हो, हो आप विपक्ष में है, उसके कामों के लिए घेरिए। इस प्रकार से Ram Navami की यात्रा में लोग भक्ति भाव से, बहुत सारे लोग उपवास किए हुए होते हैं, अपने बच्चे, पत्नियां, पत्न, बूढ़ी माताएं हैं, बुजुर्ग हैं, सब जाते हैं उसमें। कुछ लोग जिसको गाना गाने आता है वो गाते हुए चल रहा है, कोई झूमते चल रहा है, कोई मंत्र पढ़ते चलता है। एक भक्ति भाव की का विषय होता है, जिसको शौर्य आता है वो शौर्य प्रदर्शन करता है। उसको आप जोड़ देंगे कि लोग Ram Navami का उत्सव निकालने वाले दंगे करते हैं। जब आप भाजपा और आरएसएस को कहते हैं तो उसका अर्थ यही होता है कि हमले और दंगे हिंदुओं ने कराए हैं, क्योंकि ये हिंदुओं का संगठन माना जाता है।
अगर बात करें चाहे चाहे पश्चिम बंगाल की बात हो चाहे बिहार की बात हो, जिस हिसाब से एक लॉबी उसके बाद में जो इकट्ठा हुई और जिसने सोशल मीडिया पर इस तरह से ढंग से पेश किया कि जैसे कि जहां बीजेपी शासित राज्य नहीं है, जहां पर सरकारें नहीं है, वहीं यह दंगे क्यों हुए? कहीं ऐसा तो नहीं भाजपा ने या फिर हिंदुओं को टोपी पहना करके वह ये सब करने के लिए भेजा गया हो, मुसलमानों को बदनाम करने के लिए?
देखिए, ऐसा है कि आपका भी प्रश्न जो है इन्हीं लोगों से प्रभावित है। गुजरात में भी बड़ोदरा में हमले हुए थे, लेकिन वहां पुलिस ने कार्रवाई की। रात में घरों से निकाल निकाल कर उसके वीडियो है तो ढूंढ करके चला दीजिए जरा। मेरे पास आए थे वो वीडियो कि किस ढंग से सबको पकड़ पकड़ के और उन लोगों को अंदर किया गया है। रात में ही विरोध भी नहीं माना। एक पूरा मोहल्ला मिलकर के एक अपराधी को छीन रहा है और पुलिस को एक आधा हाथ लगे, उसके बाद सारे पुलिस वाले डटे हैं वहां, वहां कार्रवाई हुई है। और, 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 और जो संभाजी नगर की बात है, वहां रात में ही कार्रवाई हो गई है, रात में ही कार्रवाई हो गई है, सारे लोग अरेस्ट हुए हैं, डाले गए हैं, जलगांव में डाले गए हैं। तो जहां असली दोषी पकड़े जाएंगे वहां हिंसा आगे नहीं बढ़ सकती है। बिहार, बिहार और बंगाल में इस कारण से हिंसा बढ़ी कि आप तो असली दोषी का बचाव कर रहे हैं ना, उनका हिम्मत बढ़ा रहे हैं क्योंकि भाजपा और आरएसएस करा रही है, यानी जिन्होंने शोभा यात्रा निकाली, ये है कारण। ये कहना गलत है कि हिंसा, हिंसा महाराष्ट्र में भी करने की कोशिश हुई, हिंसा वो तो वहां से वीडियो आ रहे थे, बड़ोदरा का वीडियो दिख रहा है जिसमें मस्जिद से पत्थर चलाए जा रहे हैं, वो वीडियो आ गया, सारे टेलीविजन चैनल ने दिखाए हैं, कोई छिपा हुआ तो नहीं है। तो पुलिस ने उसके आधार पर कार्रवाई की कि वीडियो में कौन-कौन दिख रहा है पत्थर चलाते हुए, बैठ के सीसीटीवी खंगाला है, जो लोग दिखे हैं उनका, उनके, उनके आधार कार्ड को दिखाया गया, मिलान किया गया है। एक बार में पुलिस आई है, जो जहां घर में रात में सोया हुआ है, रात में दरवाजा तोड़ के उठा के ले गई, इसको कार्रवाई कहते हैं। अगर बिहार सरकार और पश्चिम बंगाल सरकार ने ये कार्रवाई की होती तो दोबारा वहां हिंसा नहीं होती। उसकी जगह ये राजनीति कर रहे हैं। राजनीति इनको लगता है कि 2024 में इसके कारण शायद मुस्लिम वोट हमारे तरफ यूनाइट हो जाएगा और मुसलमानों के साथ साथ सेकुलर वोट यूनाइट हो जाएगा और हम नरेंद्र मोदी को उखाड़ फेंक देंगे। तो इतना घृणित सोच है कि Ram Navami जैसे उत्सव का, जो कि हमारे देश में आखिर राम की प्रेरणा से हमारे देश में, आप तो पुरानी बात तो छोड़ दीजिए, आधुनिक युग में भी गांधी जी से लेके मदन मोहन मालवीय, विवेकानंद और यहाँ तक कि बाल गंगाधर तिलक, आज़ादी, लाला लाजपत राय, आज़ादी की लड़ाई लड़ने वाले क्रांतिकारियों में एक लंबी श्रृंखला है जिन लोगों ने राम से प्रेरणा लेकर के और संपूर्ण अंग्रेजों से संघर्ष किया है। और अंत में गांधी जी ने राम राज का भी नाम दिया कि राम राज क्या है, जिसको तुलसीदास जी ने लिखा है, दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज का हु नहीं व्यापा। राम राज की याद दिला के उन्होंने उस समय मुगल काल के विरुद्ध लोगों को खड़ा होने के लिए कहा था कि सारे संताप पैदे हैं। उस Ram Navami के जुलूस को किसी के घर में जन्म का उत्सव होता है तो धूमधाम से मनाया जाता है कि नहीं, जाति होती है तो मनाया जाता है कि नहीं, कोई बारात निकालते हैं तो वो तो hindu समाज के लिए वो खुशी का अवसर होता है, बारात निकालते हैं, वो उस दिन किसी की हत्या करने जाएंगे, हमला करने जाएंगे? अगर किसी ने किया भी मान ली तो पुलिस तो साथ रहती है, अगर किया है तो कोई वीडियो तो दिखाया जाए ना कि शोभा यात्रा में शामिल लोगों ने पत्थरबाजी किया है, गया या कहीं शोभा यात्रा रोक के अटैक कर दिया है किसी मुस्लिम की बस्ती पर, कभी कहीं तो आए ना, कोई कोई वीडियो आया है? आप ही से मैं पूछ रहा हूं, कोई वीडियो आया है आपके पास? नहीं आया है, तो फिर किस आधार पर ये कह रहे हैं?
देखिए, बात करें जो लॉ एंड एंड ऑर्डर जो व्यवस्था खराब हुई बिहार के अंदर, उसकी जिम्मेदारी न लेकर के नीतीश कुमार अगर इफ्तार पार्टी में व्यस्त होते हैं, उसके पीछे जो लाल किले का जो एक बैकग्राउंड जो लगाया गया, ऐसा क्या प्रदर्शित करना चाहते हैं नीतीश कुमार?
देखिए, उसमें जिस एमएलसी ने, वो भी मुस्लिम एमएलसी हैं, आ, मैं उन्होंने जो उन्होंने टीवी पर बयान दिया लाल किला के बारे में, उनसे पूछा गया कि आप ये कार्यक्रम क्यों रखे हैं, तो हम इसलिए रखे हैं कि नरेंद्र मोदी के शासनकाल में जो अव्यवस्था है, जो लोगों के साथ परेशानियां बढ़ी है, उसमें उन्होंने मुस्लिम हिंदू नाम नहीं लिया है, लेकिन उन्होंने कहा है कि जो बढ़ी है तो नीतीश कुमार उससे मुक्ति दिलाएंगे देश को।
तो ज़ाहिर है कि जिस जो आयोजक है वहाँ से मैसेज दे रहा है कि 2000 हमारा जो कि हमारी प्राथमिकता क्या है, हमारा प्राथमिकता 2024 में मोदी को उखाड़ना है। तो जब प्राथमिकता जो हिंसा है, जो हमले हैं, उससे निपटना है ही नहीं, आपकी प्राथमिकता उस समय भी वही है, क्योंकि जो आयोजक है उसका स्टेटमेंट है, कोई भी जाके सुन सकता है कि नीतीश कुमार मुक्ति बुलाएँगे। तो लाल किला उनके लिए एक प्रतीक है, लाल किला कि लाल किले से प्रधानमंत्री भाषण देते हैं, तो ये तो चलिए बहुत अच्छा है कि लाल किले से भाषण दे नहीं देगा, कम से कम लाल किला का बैकड्रॉप लगा के आपने वहां अपना इफ्तार मना लिया तो लाल किला का शौक आपका पूरा हो गया। लेकिन लाल किला केवल उसी का प्रतीक नहीं है। लाल किला इस देश में जहांगीर के मुगल शासनकाल का, शाहजहां का, औरंगजेब से लेकर के बहादुर शाह जफर तक का भी प्रतीक है कि उस लाल किले से क्या क्या, उसी लाल किले से औरंगजेब ने, जहां से अभी प्रधानमंत्री भाषण देते हैं, उसी जगह से कहा जाता है कि उसने अपने बहन को उठा करके नीचे फेंक के मार दिया था कि ये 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 जो है इस, इसने मोहब्बत किसी से कैसे की, तो हमारे इस्लाम के विरुद्ध है। और उसी लाल किले से आदेश दे करके उसने दारा शिकोह के की दशा क्या की थी पूरे देश को देश को मालूम है। तो लाल किला वही है। और इस समय देश अब उससे आगे बढ़ गया है, देश से समझ गया है कि हमारे इतिहास को दबाने के लिए मुगलों का पीरियड बता करके वो इतिहास पढ़ाया गया, जो कि गलत था। वो जिस दिन वो वो इफ्तार कर रहे थे उसी से एक दिन पहले हमारे देश की एक सरकार ने अपने बारहवीं अपने जो है हाई स्कूल में छात्रों के हायर सेकेंडरी कक्षा से मुगलों का इतिहास और भारत में इस्लाम के उदय को चैप्टर को हटा दिया था, उसको देश का समर्थन मिला। तो देश तो आगे बढ़ रहा है, ये देश को पीछे ले जाना चाहते हैं। और उसके माध्यम से नीतीश कुमार ये संदेश देना चाहते थे देश के अल्पसंख्यक समुदाय या मुसलमानों को, मुझे जो लगता है कि आपको डरना नहीं है, मैं हर हाल में आपके साथ हूं, ये है। तो ये इससे तो मनोबल बढ़ा है ना जो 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 लोग हमले करने वाले हैं। हालांकि इससे मुसलमानों का भी भला नहीं, मैं ये मानता हूं कि हमारे देश का मुसलमानों की ज्यादातर आबादी शांति से अपना जीवन जीना चाहती है। उनके अंदर भी कुछ ऐसे नेता हैं, कुछ ऐसे मजहबी लोग हैं जो अपनी दुकानदारी चलाने के लिए उनको भड़काते हैं, इनकी आवाज में आवाज मिलाते हैं कि देखो नरेंद्र मोदी के बारे में क्या बोल रहा है, नरेंद्र मोदी रहेगा तो ये करेगा, आरएसएस मुसलमानों के खिलाफ है, आरएसएस मस्जिदों को कल छीन लेगा, आरएसएस नमाज पढ़ना बंद कर देगा, आरएसएस की है कि सब मुसलमानों को जबरदस्ती हिंदू बना दो और वो एक दिन कर देगा, इसका शासन लंबा रह गया तो के मुसलमानों को कोई अधिकार नहीं रहेगा दस में। ये सब दुष्प्रचार करके लोगों को भड़काते हैं। अब कुछ लोग भड़क जाते हैं उसमें, क्योंकि बिहार ऐसा राज्य है, शायद इस देश कई बार भूल जाता है, आतंकवादी हमला हुआ उत्तर प्रदेश में, संकट मोचन मंदिर पर, राम जन्मभूमि मंदिर पर 2005 में, और उसके सूत्र कहाँ मिलते हैं? बिहार में। भाई सुन, मुंबई में महानगरीय उपरेल रेल पर अटैक हुआ था 2006 में, उसके सूत्र कहाँ मिलते हैं? बिहार में। दिल्ली में अटैक होता है, श्रृंखलाबद्ध विस्फोट होते हैं, उसके सूत्र कहाँ मिलते हैं? बिहार में। वो आदमी पकड़ा जाता है कहाँ? आंध्र प्रदेश में जाके बिहार का आदमी जगह जगह से पकड़े जाते हैं। तो एनआईए के एक फाइल है जिसमें बिहार मॉड्यूल लिखा रहता है। एनआईए ने बिहार मॉड्यूल टेररिज्म के नाम से एक फाइल बनाया कि कैसे कैसे डिटेल है, कभी नीतीश कुमार के पास भेजा ही गया होगा, उनको पढ़ना चाहिए। और दुनिया का घोषित आतंकवादी यासीन भटकल वहीं बिहार के दरभंगा से पकड़ा गया, पूरी दुनिया ढूंढ रही थी। दरभंगा में आया रहा, वहीं नेपाल में गया, वहां उसने शादी भी कर ली नाम बदल के, और आ रहा है बिहार में।
सर आखिरी सवाल आ, कि पुलिस दंगाइयों की गिरफ्तारी तो नहीं कर पाई, लेकिन मनीष कश्यप पर बार बार चौथा एक केस दर्ज करा देना, इतनी तत्परता क्यों?
नहीं देखिए, ऐसा है कि जो मैं अभी आपको बता रहा था केवल उसका अर्थ इतना ही है कि ये जो हमले हुए हैं उसको केवल सामान्य हमला ना जाए। बिहार में ऐसे जिहादी आतंकवादियों का एक बड़ा, वो बिहार बड़ा केंद्र रहा है। पीएफआई का सबसे बड़ा माने सबसे खतरनाक मॉड्यूल देश का वहां पकड़ा गया है। तो तो इन सब का की भूमिका इसके पीछे होती है, इसको जांचने कार्रवाई करने की बजाय नीतीश कुमार केवल 2024 के लिए जो करें तो खतरनाक है बिहार में।
दो हज़ार सैंतालीस का भी पाया गया।
आगे आगे भी कुछ हो सकता है। बीजेपी आरएसएस से आपको लड़ना है लड़िए। बिहार बिहार की जनता ने आपको मुख्यमंत्री इसलिए नहीं बनाया था कि आप इस ढंग से जो है उसकी सुरक्षा को खतरे में उतारिए और कोई हिंदू समाज या कोई दूसरा समुदाय अपना, अपना अपनी जयंती नहीं मना सकता है। आप आपने Ram Navami की तो बधाई दे दी, भाई आपने रमजान की बधाई दे दी, आपने बड़े बड़े अच्छा में Ram Navami की भी तो उतना ही बड़ा बधाई देना चाहिए तो जो नहीं दिया है। तो इसीलिए है मनीष कश्यप पर उन्होंने किया है, क, क, वो वो पूरा देश देखा है कि मनीष कश्यप लगता था जैसे कोई देशद्रोही आ गया है, कोई टेररिस्ट आ गया है। मनीष कश्यप को मैं निजी तौर पर जानता नहीं हूँ, आप सबको देश को पता है कि इतना मैं वो सब चीज़ें देख नहीं पाता हूँ, मेरे पास समय नहीं होता है। वो तो जब उसकी अरेस्टिंग हो गई, लोग पूछने लगे, तब मैंने जानने की कोशिश की कौन है, कहाँ का है, वो क्या करता था, मेरी जानकारी में नहीं था। लेकिन जिस ढंग से इन्होंने उसको तमिलनाडु पुलिस को सौंपा है, उसके खाते खंगालो, उसके परिवार के खाते खंगालो, देखने की कोशिश करो, ये भयावह है। ऐसी ही कार्रवाई अगर बिहार के की सरकार ने अगर पहले Ram Navami के जब शोभा यात्रा निकलने के पहले जरा सफाई कर दी होती, हाँ, सैनिटाइजेशन थोड़ा कर दिया होता उन मोहल्लों में जिनको मुस्लिम मोहल्ला कहते हैं, मैं नहीं कहता, मैं तो संवेदनशील मोहल्ला कहता हूँ। मैं अभी भी नहीं मानता हूँ कि हमारे देश के मुस्लिम इस प्रकार से हिंदुओं के पर अटैक करेंगे। ये कुछ ही लोग होते हैं जो भड़का करके ये कराते हैं। तो आज आज बिहार को कितना सिर नहीं गिरता।
और अभी तो इंटरनेट के कारण खबरें नहीं आ रही, मेरी जानकारी में तो sasaram में पता नहीं जो खबरें आ रही है, अगर ये सच हुआ तो कितना दुर्भाग्य होगा कि लोगों की मृत्यु भी हुई है, तो वो भी देखने की ज़रूरत है। मनीष कश्यप की जो कार्रवाई है, मेरे जो अंत में कहना चाह रहा हूँ कि देखिए, अगर राज व्यवस्था, चाहे वो mamata banerjee हों, उन्होंने पहले ही कह दिया कि Ram Navami का उत्सव को मैं नहीं, जुलूस को नहीं रोकूंगी, लेकिन रमजान का महीना है, मुस्लिम मोहल्ले से गुजरे, अगर कुछ हो गया तो मैं छोड़ूंगी नहीं। तो आपने तो पहले ही उनको प्रोटेक्शन दे दिया ना और बता दिया कि यही लोग अटैक करने वाले हैं। तो ये जो चीज़ें होती है, अब ये बता रही है कि इस देश के जागरूक लोगों को, जो चाहते हैं कि इस प्रकार से अटैक नहीं हो, शांति रहे, उनको सोचना पड़ेगा कि हम कैसे निपटे, हम हिंसा नहीं करनी है, लेकिन कानून ने अधिकार दिया है कि सरकार की गलत नीतियों के खिलाफ, हिंसा करने वालों के खिलाफ लोग सड़कों पर उतरे, अहिंसक तरीके से विरोध प्रदर्शन करें, अपने समाज को जागृत करें, अपने कोर्ट में जाएं। लेकिन क्योंकि नहीं करेंगे तो ये जो उपद्रवी तत्व हैं, इनकी राजनीति के कारण इनका मनोबल बढ़ेगा, तो इससे ज्यादा घातक कार्रवाई कार्रवाई वो कर सकते हैं।